Hello friends this is Seema from Dadisa ke kitchen से और आज मैं शेयर करने जा रही हूँ masala lachha paratha और इसे हम बनाएँगे आटे से, जो कि होगा बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और इसके साथ में मैं बनाऊँगी इसे तीन तरीके से तो डिफरेंट तरीके से जो लच्छा पराठा बनेगा और वो होगा सुपर टेस्टी। चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना।
सबसे पहले हम ले लेंगे यहाँ पे एक बोल और डाल रहे हैं डेढ़ कप आटा। आप कोई भी कटोरी का नाप ले सकते हैं और इसके बाद में डाल रहे हैं एक चौथाई चम्मच नमक और एक चम्मच हम डाल रहे हैं तेल। मिक्स करना है अच्छे से। तो एक बार हमने मिक्स कर लिया है और अब पानी डाल के इसका एक सख्त आटा लगा देंगे। पानी हमेशा थोड़ा थोड़ा करके ही डालें ताकि आटा लूज़ ना हो। कई बार ऐसा होता है कि हमें बहुत भूख लगी होती है और समझ में नहीं आता है बनाएँ क्या। और ऐसे टाइम में अगर आप इस तरह से पराठे बना के खाएँगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये पराठे आप किसी के साथ खाएँ तो भी अच्छा लगता है, जैसे दही के साथ खाएँ, चटनी के साथ खाएँ। और अगर कुछ नहीं हो तो ऐसे ही ये पराठे बहुत टेस्टी लगते हैं। तो आटा हमने लगा दिया है और आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा टाइट नहीं है, कवर कर देते हैं इसे। तो जब तक हमारा आटा रेस्ट लेता है तब तक हम बनाते हैं इसके लिए मसाला। तो यहाँ ले रही हूँ मैं एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच ही चाट मसाला, एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच ही हम ले रहे हैं यहाँ पे सांभर मसाला और साथ में ले रहे हैं एक चम्मच ज़ीरा पाउडर। नमक ले लेंगे एक चम्मच के करीब। बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे इसमें क्योंकि हमने डाला है साथ में चाट मसाला। मिक्स करना है अच्छे से। ये ड्राई मसाला जो हमने तैयार किया है, ये लच्छा पराठा की जान है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाएगा ये इस पराठे को। ये देखिए मिक्स कर दिया है हमने, आटे को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए आटा हमारा बिल्कुल परफेक्टली तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं है। और इसके हम निकाल रहे हैं पेड़े, तो डेढ़ कप आटे में हम तीन पेड़े निकाल चुके हैं और इसे अच्छे से इस तरह से लोई बना देंगे। और आज इससे मैं तीन पराठे आपको अलग-अलग तरीके से बनाना बताऊंगी। तो सबसे पहले हमने एक पेड़ा ले लिया है और बाकी के दो पेड़ों को हमने कवर करके रख दिया है। अच्छे से इसके ऊपर पहले आटा लगा देंगे और फिर इसे बेलना है। इसे हमें थोड़ा सा बड़ा बेलना है क्योंकि आपने देखा है लच्छा पराठा में लेयर्स होती है, तो वो लेयर्स अच्छे से प्रॉपर तरीके से बने इसके लिए ज़रूरी है कि पहले हम एक बड़ी साइज़ की रोटी बना लें। ये देखिए हमने काफ़ी बड़ी साइज़ की बना ली है और अब हम लगाएंगे इसके ऊपर घी। आप चाहें तो इसके ऊपर तेल भी लगा सकते हैं, जो आपको पसंद हो बटर भी लगा सकते हैं। तो एक बार अच्छे से हमने इसे घी से ग्रीस कर लिया है, ये देखिए। और अब हमने जो मसाला तैयार किया है उसे थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे इसके ऊपर। ये देखिए बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है क्योंकि हल्का तीखा भी रहता है ये मसाला।
तो ये देखिए, इस तरह से आपको मसाला लगा देना है इसके ऊपर और हमने बहुत अच्छे से इसके ऊपर घी लगाया है तो मसाला जल्दी से चिपक जाएगा। और अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ कसूरी मेथी तो इसे इस तरह से हाथों से मसल के डाल देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है और अब इस तरह से कॉर्नर उठा के और इस तरह से फोल्ड लगाना है। ये देखिए, बस इस तरह से हमें फोल्ड करते जाना है और प्रेस करते जाना है। इससे जो लेयर्स हैं वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगी और जो पराठा है वो भी बहुत क्रंची बनेगा। ये देखिए, और ये जो लास्ट वाला है इसे इस तरह से फोल्ड कर देना है, हल्का प्रेस करना है और अब इसे राउंड कर देंगे। और जो एंड वाला पोर्शन है उसे इस तरह से अंदर दबा देंगे। आप चाहें तो नीचे की साइड से भी दबा सकते हैं। बस हल्का सा आटा लगाना है इसके ऊपर और इसे स्मूथली बेल देना है। यहाँ हमें इस बात का ध्यान रखना है कि इसके ऊपर आटा बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, आटा बिल्कुल कम लगाना है क्योंकि हमने इसके ऊपर अच्छा सा घी लगा दिया था। तो इसे स्मूथली हम बेल सकते हैं। ये देखिए, बस जो चकले पे आटा है उसे भी इस तरह से हम ये देखिए ले लेंगे और अच्छे से बेल देंगे इसे। अभी आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा आटा नहीं लगा हुआ है पराठे पे, बस इसी तरह से पराठा बना लेना है। तो फर्स्ट पराठा हमने बना लिया है, अब हम बना रहे हैं दूसरा पराठा। तो वही बस आटे की लोई लेना है, आटा लगाना है उसके ऊपर, फिर से रोटी बेल लेनी है बड़ी साइज़ की। तो ये देखिए रोटी हमने बेल ली है, घी लगा देंगे उसके ऊपर। और बस एक बार घी लगाने के बाद में फिर से हमें वही मसाला यूज़ करना है और उसे हल्का हल्का सा ही लगाना है इसके ऊपर। और मसाला हमने लगा दिया है और अब हम थोड़ा सा चेंज कर देते हैं इसे। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं सफ़ेद तिल और उसे इस तरह से फैला देंगे इसके ऊपर। बहुत ज़्यादा नहीं डालने हैं, थोड़े से डालने हैं। और जब ये पराठा सिक्की कुरकुरा तैयार होगा तब ये तिल बहुत ही अच्छे लगेंगे। बस तिल लगा दिया है, वापस से उसी तरह से फोल्ड कर देना है, ये देखिए। और इसे फोल्ड करते समय प्रेस ज़रूर करना है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है। और प्रेस करते करते इसे हम इस तरह से राउंड कर लेंगे। और ये देखिए, एक बार मैं फिर से बता रही हूँ आपको कि इस तरह से हमें फोल्ड करना है इसे। और लास्ट वाला पोर्शन इस तरह से अंदर दबा देना है। हल्का सा आटा लगाना है और इस पराठे को भी बेल लेना है। तो बस जल्दी से हम इसे बेल के तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए अच्छे से हमने बेल लिया है तो इसे भी इसके ऊपर रख देते हैं। और अब हम तीसरा पराठा बना रहे हैं। तो यहाँ मैंने वही लोई ले ली है, उसे बड़ी सी रोटी बेल ली है, घी लगा दिया है और फिर से हमें लगाना है मसाला। तो मसाला भी लगा दिया है और इस बार मैं डाल रही हूँ यहाँ पे बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
तो बस इस तरह से इसे भी स्प्रिंकल कर देना है इसके ऊपर। और एक बार हरा धनिया लगाने के बाद में वही मेथड यूज़ करना है, उसी तरह से फोल्ड लगाना है। और बस फोल्ड करने के बाद में इस पर हल्का सा आटा लगा देंगे और इसे भी बेल के तैयार कर लेंगे। तो बस तीन अलग अलग तरीके के पराठे हमने बना लिए हैं और सभी डिफरेंट हैं। और अब इसे सेकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तवा गरम कर लिया है। सबसे पहले मैं पराठा डाल रही हूँ इसके ऊपर। एक बार हमें गैस का फ्लेम हाई पे रखना है और इसके बाद में जब हल्का सा सिक जाए वो नीचे से, तब इसे पलटना है। एक बार हाई फ्लेम पर ही हम सिकने देंगे और एक साइड जो हमने पलटी है उसके ऊपर घी लगा देंगे। आप चाहें तो इस जगह बटर भी लगा सकते हैं, तेल भी लगा सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो लगा सकते हैं। वापस से पलट देंगे और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम पे कर लेंगे। बस इसी तरह से हमें पलट पलट के और इसे अच्छा सा कुरकुरा करना है। दो से तीन मिनट लग जाते हैं पराठे को अच्छे से कुरकुरा होने में। आप देख सकते हैं, ये देखिए, हमने दो से तीन बार इसको पलटा है और आप देख सकते हैं गोल्डन स्पॉट आ चुके हैं। लेयर्स देख सकते हैं धीरे धीरे इसकी लेयर्स खुल रही हैं। ये देखिए तो लच्छा पराठा हमारा बन के तैयार है और ये देखिए इसकी लेयर्स तो निकाल लेते हैं इसे। ये देखिए परफेक्ट लच्छा पराठा बनके तैयार है और इसी तरह से बाकी के दोनों पराठे भी हम सेक लेंगे। पहले आपको गैस का फ्लेम तेज पे रखना है और उसके बाद में हम मीडियम पे करके और धीरे धीरे पलट पलट के अच्छे से इसे सेकेंगे। ये देख सकते हैं, जितना धीरे धीरे ये इसकी अच्छी सिकाई होगी, उतनी उसकी एक एक लेयर्स खुलेगी। और इस पराठे में बहुत ज़्यादा घी तेल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए हल्का हल्का सा ही घी लगाना है, क्योंकि हमने इसके अंदर पहले से ही घी लगा रखा है तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये जितना ऊपर से क्रंची होगा, उतना अंदर से सॉफ्ट भी होगा। लच्छा पराठा बनाना बहुत ही आसान है और आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी इसे बहुत पसंद करके खाएँगे। और ये देखिए कुरकुरे पराठे बनके हमारे तैयार हैं। आप इसे सर्व करें दही के साथ, अचार के साथ, चटनी के साथ। और अगर कुछ ना हो तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, ये ऐसे ही बहुत टेस्टी लगते हैं। मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं अपने वीडियोस में जो भी रेसिपीज़ डालूँ, उसे इतना इजी बना दूँ कि उसे हर कोई बना सकता है, चाहे वो बिगनर्स हो, वो भी बना सकते हैं, या काफ़ी सारे बच्चे हैं जो अकेले रहते हैं, वो भी इजीली बना सकते हैं इसे। तो इसी तरह की नई रेसिपीज़ के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी हमें ज़रूर बताएँ और अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स हमें ज़रूर भेजें। और आपको मैं एक पराठा तोड़ के बताती हूँ कि कितना क्रंची बना है और क्रंच होने के साथ साथ में ये कितना सॉफ्ट है।